कि काश मेरा भी रूप सलोना हो जाए, काश मेरा भी रूप सलोना हो जाए, कद भले ही मेरा बौना हो जाए, और होली में इनकी बीबी को गले लगा लूं, भले चाहे हमको कोरोना हो जाए। तो
गीत सुन के नर कंकाल को मस्ती चढ़ गई। अगला भांग की दुकान पर गया, गोला खाया और भौजाई के घर के लिए निकल लिया। भौजाई अटारी पे खड़ी, भाई को देखा, भाई ने भौजी को देखा, दोनों खुश। भौजी ने इशारा किया। कंकाल को लगा इस साल बात बन गई। ऊपर चढ़ गया। भाभी ने कहा खड़े हो जाओ। कंकाल मुस्कुरा के खड़ा हो गया। बोले ऐसा करो, अब अपनी शर्ट उतार दो। नर कंकाल खुश, जल्दी जल्दी शर्ट उतार दी। उतार के आधी बटने ही तोड़ दी। बोले अब ऐसा करो बनियान भी उतार दो। तो अगले ने बनियान भी उतार दी। ऐसा करो अब ये पैंट भी उतार दो। तो अगले ने पैंट भी उतार दिया। कांपने लगा खुशी से। इतने में उसने आवाज दी अपने चिंटू को, बोले चिंटू इधर आ। चिंटू आया, तुझसे कहती हूं ना च्यवनप्राश खाया कर वरना ऐसा हो जाएगा। तो अद्भुत कवि हैं भाई नरकंकाल, शानदार कवि, हास्य व्यंग के बहुत ही जबरदस्त कवि हैं। जोरदार तालियां बजाकर उनका स्वागत करिए, नर कंकाल।
बॉडी ने देखो, भावनाओं को भी समझो। नरकंकाल बार बार मनोज भाई कह रहे हैं, गुरु माइक की कसम खा कहता हूँ, अगर कोई मादा कंकाल मिल जाए तो अभी कोर्ट मैरिज कर लूँ। बहुत अच्छा। हाँ, ऐसा नहीं है। नरकंकाल का मतलब यही है कि इस एपिसोड में अकेला मैं ही नर हूँ। और जैसा कि आप जानते हैं, कंकाल माने होता हड्डियों का ढांचा। हम अपनी वसीयत में लिख जाएंगे कि हमारी हड्डियों से देसी कट्टे बनाए जाएं, एक एक आतंकवादी को भूंजा जाए, हमारी देशभक्ति है। चलिए, होली का माहौल है भाई, बहुत अ, बता रहे चार पंक्तियाँ आपके सम्मान में झोंकता हूँ मनोज भाई, बहुत हमारे पुराने मित्र हैं, कि किसी ने इनसे कहा कि तुम्हारी बीवी भाग गई है, किसी ने इनसे कहा कि तुम्हारी बीवी भाग गई है, तुम्हारे खानदान में लगाकर दाग गई है, और ये चार बाग में ढूंढते ही रहे। मैंने कहा लगता है शाहीन बाग गई। ये हमने आइडिया दिया कि वो निश्चित शाहीन बाग गई है। बहुत अच्छे हमारे मित्र हैं। और होली का चूंकि जैसा माहौल चल रहा है,
ये तो मेरे घर की इनको बात इन्होंने बताई है। मैं अपनी बीवी से कहता हूँ कि अपने भाई को ये सब बातें मत बताया कर, लेकिन इनके घर की मैं बात।
जी।
बताऊं, इन्होंने अपने घर की मुझे कथा सुनाई, बोले कि सड़े हुए अचार का मुरब्बा बना गई, घर को मेरे वो कचरे का डब्बा बना गई, शादी को हुए थे अभी केवल महीने चार, जाने वो किस हिसाब से अब्बा बना गई। बहुत बढ़िया नरकंकाल जी, स्वागत है।
जी जी, बहुत आप जो है ऐसा नहीं है, हम जहाँ पे आपकी वाइफ की डिलीवरी होती है वहीं पर मैं वार्ड बॉय था। <laughs> तो ये समय मुझे मालूम है। एक बात बहुत पहले कुमार मनोज जी हमें मिले तो देखा ये घर में कपड़े धो रहे थे, तो हमने इनसे कहा आप देश के इतने प्रतिष्ठित ओज के कवि हो, बढ़िया प्रशस्त स्टूडियो का संचालन कर रहे हो, आप कपड़े धोते हो, शादी कर लो। तो इन्होंने शादी कर ली। फिर जब इनके घर गए तो देखा फिर भी ये कपड़े धो रहे थे। हमने इनसे कहा भाभी जी कहाँ आप क्यों कपड़े धो रहे हो? बोले गौर से देखो, पैंट शर्ट नहीं धो रहा हूँ, साड़ी ब्लाउज धो रहा हूँ। तो ये भाई बहुत अच्छे हमारे मनोज भाई, थोड़ा सा तो होली में भी हमारे निर्मल जी ने, अब निर्मल जी को देखो हमें देखो, चेसिस में बड़ा अंतर लगेगा। ये होली ने इनका बुरा हाल किया, कुछ ऐसा भी हमको भी हो गया। निर्मल जी ये हम जब आए तो निर्मल जी हमको कह रहे थे यार तुम तो सूखे हुए कंडे लगते हो। इन्होंने कहा कि तुम सूखे हुए कंडे लगते हो, हमने कहा आप तो डायनासोर के अंडे लगते हो। तो ये सब सारी चीज़ें, ये सब सारी चीज़ें हाँ। तो होली के लिए मैं भी बताता हूँ कि हमारे साथ भी होली में कुछ ऐसी ट्रेजेडी हो गई। पिछले वर्ष की बात थी भाई मनोज जी, होली, होली में अब की मेरा हुलिया बिगड़ गया, होली में अब की मेरा हुलिया बिगड़ गया, और सासू को समझ सरहज हमने जो रंग दिया, फिर क्या था ससुर के मेरा जूता उतर गया, फिर क्या था ससुर के मेरे जूता उतर गया, और मारा किसी ने फेंक कर पत्थर जो मेरे मुंह पर, मारा किसी ने फेंक कर पत्थर जो मे, मेरे मुंह पर, एक दांत था जो गड़बड़ जड़ से उखड़ गया। होली में अब की हमरा हुलिया बिगड़ गया। और रंग खेलने गया हूँ जब जब मैं उसके घर में, रंग खेलने गया हूँ जब जब मैं उसके घर में, उसकी गली का कुत्ता मेरे पीछे ही पड़ गया। होली में अब की ऐसा हुलिया। होली का एक रंग और मैं आपको दिखाता हूँ। हालांकि बदल गए हाव भाव, बदल गए ढंग, होली का मतलब है हुल्लड़ हुड़दंग, होली का मतलब है हुल्लड़ हुड़दंग। कोई पिए दारू कोई खाए भंग, कहूँ चले जूता कहूँ बाजे मृदंग। होली का मतलब है हुल्लड़ हुड़दंग। होली का मतलब डीजे में डांस करें डिंग डांग डंग, डीजे में डांस करें डिंग डांग डंग, आपस में करे लाग चिंग चांग चंग, और सरहद के पार हुए खत्म हुई जंग। होली का मतलब है हुल्लड़ हुड़दंग। मनोज जी मेरा मन है एक, जिससे हम लोगों के यहाँ देवर भाभी की होली बहुत प्रसिद्ध है, जीजा साली की, तो वही मैं देवर भाभी की होली का एक दृश्य आपके सामने खींचता हूँ, जिसमें कुछ नहीं है, केवल उपमाएं हैं। देवर भाभी से होली खेलने के लिए अनुनय विनय करता है आदरणीय, और वो कुछ उपमाओं का प्रयोग करता है। देखिएगा वही ऐसी उपमाएं कालिदास ने लिखी थी, उसके बाद हम लिख रहे हैं जी।
देवर भाभी से कह रहा कि हम भी मनाए होली, तुम भी मनाओ होली, हम भी बनाए टोली, तुम भी बनाओ टोली। हम हैं तुम्हारे देवर, तुम हो हमारी भौजी। हम हैं तुम्हारे देवर, तुम हो हमारी भौजी, और तुम चीन की हो सीमा, हम हिंद के हैं फौजी। तुम चीन की हो सीमा, हम हिंद के हैं फौजी। तुम तोप के गोला, तुम तोप का हो गोला, राइफल की हम है गोली। तुम हूँ मनाओ होली, हम हूँ मनाए होली। अब कुछ उपमाएं देखिए। देवर कह रहा है कि हम काला काला डामर, हम काला काला डामर, तुम हमरे पोतो चूना, तुम दूध जैसी उजली, कोयला चढ़ेगा दूना। तुम दूध जैसी उजली, कोयला चढ़ेगा दूना। तुम अपने रंग घोलो, हम अपने रंग घोली, तुम हूँ मनाओ होली, हम भी मनाए होली, तुम भी मनाओ। जब देखा कि उपमाओं का कुछ प्रयोग कम समझ में आ रहा तो उसने कुछ उपमाओं की भाषा बदल दिया। देवर कहने लगा, हम इश्क कुकुर मुत्ता, हम इश्क कुकुर मुत्ता, तुम हुस्न की फफूंदी, हम हैं प्यासे चातक, तुम स्वाति की हो बूंदी। तुम आसमां से टपको, हम मुंह का द्वार खोली, तुम हूँ मनाओ होली, हम हूँ मनाए को, हम भी मनाए होली, तुम भी। फिर उसने भाभी को थोड़ा सा और प्रयास किया कि भाभी थोड़ा सा उनकी ओर अट्रैक्ट हो। उसने बहुत अच्छी उपमा दी। उसने कहा, तुम रस भरी हो गुझिया, तुम रस भरी हो गुझिया, हम झूर झार पापड़, हम तुमरे काटी चुटकी, तुम मार दियो झापड़। हम तुमरे काटी चुटकी, तुम मार दियो झापड़, हम भी करें ठिठोली, तुम भी करें ठिठोली, हम भी करें ठिठोली, तुम भी करो ठिठोली, हम भी मनाए होली, तुम भी मनाओ होली, हम भी। फिर उसने कहा कि कोयल सी तुम भी कूको, कोयल सी तुम भी कूको, हम काँव काँव करबे, तुम हूँ अलाप भरतू, हम हूँ अलाप भरबे, तुम पवन जैसे डोलो, हम पात जैसे डोली, तुम हूँ मनाओ होली, हम हूँ मनाई होली, तुम हूँ मनाओ होली, हम हूँ मनाई होली। और एक उपमा चूँकि देवर देहात का है, भाभी शहर से आई तो उसने एक उपमा देहात और शहर के कंपेरिजन किया है कि हम हैं पुरानी लोढ़ा, हम हैं पुरान लोढ़ा, तुम हो नई सिलौटी, तुम चांदनी का डिब्बा, हम टीन के चुनौती, तुम शहर की सुपारी, हम गांव के तमोली, तुम हूँ मनाओ होली, हम भी मनाए होली, आया है लेके फागुन, ये रंग भरी होली, ये रंग भरी होली, हम भी बने न भोला, तुम हो बनो न भोली, हम भी मनाए होली, तुम हो मनाओ। जब मैं आया तो मनोज जी ने हमसे कहा कि तुम तैर लेते हो। हमने कहा हम तो नहीं तैर पाते। बोले तुमसे तो अच्छे कुत्ते हैं जो तैर लेते हैं। हमने कहा आप तैर लेते हो? बोले हाँ। तो हम कहा तुम में और कुत्ते में फ़र्क ही क्या।
<laughs> तो ये लेकिन ले, ले वैसे वैसे मैं बता दूं, हमारे यहाँ एकता के लिए बहुत कुछ कहा जाता है, लेकिन मैंने एकता अगर सीखी है तो कुत्तों से सीखी है। एक कुत्ता भौंका, दूसरा चौंका, तीसरा और जोर से भौंका। हम चौंके, हमने एक कुत्ते से पूछा है क्या बवाल है, उसने कहा चुप रहो, बिरादरी का सवाल है। तो कुत्तों से बहुत कुछ सीखना चाहिए हमें। बहुत अच्छी बात कह रहे थे भाई मनोज जी, बहुत अच्छा लगता है। और चार पंक्तियां पहले मैं आपको झोंक रहा हूँ कि काश मेरा भी रूप सलोना हो जाए, काश मेरा भी रूप सलोना हो जाए, कद भले ही मेरा बौना हो जाए, और होली में इनकी बीबी को गले लगा लूं, भले चाहे हमको कोरोना हो जाए। तो ये सब आजकल सब चलता रहता है मनोज भाई, ये तो सब होता रहता है। घर की बातें आप बताया करते हो, आपकी एंट्री घर तक है, हम, हमारी भी ऐसा है। आजकल टेंशन भरे युग में किसी को हंसा देना, किसी को अगर हंसा देना तो ये बहुत बड़ी बात होती है। टेंशन देना आसान है। आप जाते हो, किसी ने कहा भाई साहब नमस्कार, टेंशन शुरू। अगर उस उसने गलती से पूछ लिया भाभी जी के क्या हाल, तो आप कोमा में चले जाओगे। तो इसलिए बहुत अच्छा। एक बार एक पड़ोसी मनोज जी के यहाँ आया, उसने कहा यार मेरे यहाँ मेहमान आए हैं, एक चारपाई दे दो। तो मनोज जी ने कहा हमारे यहाँ दो ही चारपाई हैं, एक में हम हमारे पिताजी लेटते हैं, एक में हमारी पत्नी और माता जी लेटती हैं। तो उस आदमी ने कहा चारपाई भले न दो, लेकिन लेटने का तरीका गलत है, इसको बदलो। <laughs> मैं कुछ पंक्तियाँ प्रस्तुत करता हूँ। आजकल कई चीज़ें चल रही कि महिलाओं की बात चल रही, महिलाओं से तो सभी ऐसे रहते हैं, हाथ से तो हम कहीं भी निकाल लेते हैं। एक दिन पत्नी के साथ जा रहे थे, रास्ते में गधा मिला, तो पत्नी ने कहा देखो तुम्हारे रिश्तेदार खड़े हैं। हमने कहा ससुर जी प्रणाम। तो कहीं से भी हाथ से निकाला जा सकता है कि जज ने महिला अपराधी को सजा सुनाया, जज ने महिला अपराधी को सजा सुनाया, बोले हे निर्दयी तुझको तरस नहीं आया, तूने अपने पति को जहर पिलाया, तूने अपने पति को जहर पिलाया, कर बैठी इतनी बड़ी नादानी, कर बैठी तू इतनी बड़ी नादानी, सुनी नहीं सीता सावित्री और अनसुईया की कहानी। वो बोली जज साहब तरस आया था, हमने एक ही प्याला जहर बनाया था, और जब यमराज मेरे पति के प्राण टांग रहे थे, वे बेचारे मुझसे दूसरा प्याला मांग रहे थे। तो ये सारी एक महंगाई पे मैं पढ़ता हूँ कि मैंने कहा प्रिय तुम्हारे लिए ला सकता हूँ नैनो गाड़ी, या कहो खरीद के लाऊं बनारस से साड़ी, या कहो घुमा लाऊं खंडाला, या कहो दिखा लाऊं आगरे का ताज। पत्नी डोली घुड़क के बोली हे डेढ़ हड्डी के पहलवान, हे डेढ़ हड्डी के पहलवान, सुनिए श्रीमान, नहीं चाहिए नैनो गाड़ी, नहीं पहननी बनारस की साड़ी, नहीं जाना खंडाला, नहीं देखना आगरे का ताज, अगर ला सकते हो तो ले आओ तीन किलो टमाटर चार किलो प्याज।
तो मेरे बच्चे दोनों छोटे छोटे, ढोलू गोलू, पढ़ने में एकदम नील मेरी तरह, पढ़ने का उनको कोई मजा ही नहीं। जिस भी मास्टर को बुलाए इधर उधर से बातें करा के उसको भगा दें। एक दिन एक मास्टर मिला, ऐसा बढ़िया सा ये नरकंकाल टाइप का। मैंने कहा भैया ये मास्टर थोड़ा सा अलग है, ये मेरे बच्चों को पढ़ा सकता है। भाई घर पहुंचे, होली का मौसम था, एक किलो गुजिया तो लाई, ले जाके बच्चों के सामने धर दिए। बच्चे बड़े खुश, बोले ये मास्टर बढ़िया है, गुजिया लेकर आया है। गुजिया वहां रखी थी। एक ही दिन में सारे बच्चों ने गुजिया साफ कर दी। मास्टर दिमाग लगा के गया था ये नरकंकाल भाई की कुछ ना कुछ पढ़ाएंगे। अगले दिन भाई ने फिर प्रयोग किया तो एक किलो लड्डू लेकर गया। लड्डू लेकर गया तो ढोलू के हाथ में चार लड्डू रखे, गोलू के हाथ में दो लड्डू रखे, बोले खा लो। ढोलू ने चार लड्डू खा लिए, गोलू ने दो लड्डू खा लिए। अब नरकंकाल ने पूछा कि भाई एक बात बताओ, गोलू तुमने कितने लड्डू खाए? ढोलू बोले चार। बोले गोलू तुमने? बोले दो। बोले अच्छा तुम दोनों ने मिलाकर कितने लड्डू खाए बताओ ढोलू। तो ढोलू बोला छह। भाई ने फिर से लड्डू निकाले, ढोलू के हाथ पे रखे, बोले ये ले कितने लड्डू हैं? पांच लड्डू। चार लड्डू निकाल के गोलू के हाथ पे रखे, बोले अब कितने हैं? चार। अच्छा गोलू एक बात बताओ, पांच लड्डू ये और चार लड्डू ये कितने हो गए? तो गोलू बोला नौ। अब उसने दो लड्डू ढोलू के हाथ से उठा लिए, बोले अब चार ये और तीन ये, अब कितने हुए? इतना सुनते ही ढोलू ने सारे लड्डू लिए और फेंके, बोले भाग चल गोलू, ये तो साला लड्डुए के चक्कर में पढ़ाए दे रहा है। तो होली का अपना एक रंग है। मैं एक ऐसे कवि को बुलाता हूं जो उन सबसे भी सीनियर है। जोरदार तालियों से भाई निर्मल श्रीवास्तव को आमंत्रित करिए। बहुत बहुत।
अब की होली ने हमारा बुरा हाल किया, अब की होली ने हमारा बुरा हाल किया, सिर्फ मुझे छोड़ सबको निहाल किया। अब की होली ने हमारा बुरा हाल किया। बंद देखिएगा कि किसी को पापड़ गुजिया दी, किसी को पापड़ गुजिया दी, किसी को रंग की पुड़िया दी, किसी को पापड़ गुजिया दी, किसी को रंग की पुड़िया दी। निर्धन और अमीर को, निर्धन और अमीर को, रंग गुलाल अबीर को, रंग गुलाल अबीर को।
देकर होली ने सभी को माला माल किया, देकर होली ने सभी को माला माल किया। अब की होली ने हमारा बुरा हाल किया। आगे बंद निवेदित करता हूँ कि लोरी दी किलकारी दी, लोरी दी किलकारी दी, किसी हाथ पिचकारी दी, लोरी दी किलकारी दी, किसी हाथ पिचकारी दी, किसी के सर पर कर्ज दिया, किसी के सर पर कर्ज दिया, किसी को केवल फर्ज दिया, किसी को केवल फर्ज दिया। काम होली ने तो ऐसा बेमिसाल किया, काम होली ने तो ऐसा बेमिसाल किया। अब की होली ने हमारा बुरा हाल किया। किसी को बढ़िया साली दी, किसी को बढ़िया साली दी, किसी को केवल गाली दी, किसी को बढ़िया साली दी, किसी को केवल गाली दी। होली में सबका मन चंगा, होली में सबका मन चंगा, सास साली समझ सास को रंगा, साली समझ सास को रंगा। तो पीकर भंग ने नशे में वो कमाल किया, पीकर भंग ने नशे में वो कमाल किया। अब की होली ने हमारा बुरा हाल किया। तो तन जैसे महके चंदन, तन जैसे महके चंदन, मन जैसे महके मधुबन, तन जैसे महके चंदन, मन जैसे महके मधुबन। सिर्फ महक ही बाकी है, सिर्फ महक ही बाकी है, चमक दमक ही बाकी है, चमक दमक ही बाकी है। बाकी होली ने किसे खुशहाल किया, बाकी होली ने किसे खुशहाल किया।
अब की होली ने हमारा बुरा हाल किया।
वाह। हम्म, बहुत बढ़िया, स्वागत है।
और क्या क्या था होली में पहले कि लौंग इलायची दाना था, लौंग इलायची दाना था, सबका आना जाना था, सबका आना जाना था।
हाँ। है है है।
फर्जदाई अब केवल है, फर्जदाई अब केवल है, ऊपर नकली लेबल है, ऊपर नकली लेबल है।
हाँ हाँ हाँ।
ऐसी होली ने तो जीना भी मुहाल किया की होली ने हमारा बुरा हाल किया।
हाँ।
और गीत का अंतिम चरण निवेदित करता हूँ कि कहाँ रही वैसी होली, कहाँ रही वैसी होली, अब होली तो बस होली, अब होली तो बस होली।
स्वागत है। हम्म।
पहले तो अमृत बरसे, पहले तो अमृत बरसे, अब तो सिर्फ सुरा बरसे, अब तो सिर्फ सुरा बरसे। होली यही है किसी ने, होली यही है किसी ने ये सवाल किया, अब की होली ने हमारा बुरा हाल किया। सिर्फ मुझे छोड़ सबको निहाल किया। और अंत में चार पंक्तियां संदेश की देते हुए होली के प्रति <clears throat> कि स्वार्थपरता की मत रोटियां सेकिए, स्वार्थपरता की मत रोटियां सेकिए, द्वेष दंभ अहम आग में फेंकिए, द्वेष दंभ अहम आग में फेंकिए, और खेलना है तो कुछ खेलिए इस तरह, खेलना है तो कुछ खेलिए इस तरह, प्यार सौहार्द की होलियां खेलिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या बात है
वाह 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 वाह।
भैया।
एक जो फूल दिया था कभी अकेले में, एक जो फूल दिया था कभी अकेले में, मेरे वीराने में वो आज भी महकता है। एक जो फूल दिया था कभी अकेले में, फूल भी ऐसा जो खो जाता है मिल जाता है, फूल भी ऐसा जो खो जाता है मिल जाता है, देखने से उदास मन भी तो खिल जाता है, देखने से उदास मन भी तो खिल जाता है।
एक जो दीप दिया था कभी अकेले में, एक जो दीप दिया था कभी अकेले में, एक जो दीप दिया था कभी अकेले में, मेरे वीराने में वो जलता है दमकता है। एक जो फूल दिया था कभी अकेले में, मेरे वीराने में वो आज भी महकता है। गीत का अगला चरण देखें। दीप भी ऐसा जिसमें नेह भी तुम्हारा है, दीप भी ऐसा जिसमें नेह भी तुम्हारा है, तिमिर से लड़ के भी जो आज तक न हारा है, तिमिर से लड़ के भी जो आज तक न हारा है। एक जो मेघ दिया था कभी अकेले में, एक जो मेघ दिया था कभी अकेले में, मेरे वीराने में वो आज भी बरसता है। एक जो फूल दिया था कभी अकेले में। और गीत का अंतिम चरण देख लें कि मेघ भी ऐसा जो अंतर की पीर से जन्मा, मेघ भी ऐसा जो अंतर की पीर से जन्मा, नयन की कोर से नयन के नीर से जन्मा, नयन की कोर से नयन के नीर से जन्मा। एक जो पत्र लिखा था कभी अकेले में, एक जो पत्र लिखा था कभी अकेले में, एक जो पत्र दिया था कभी अकेले में, मेरे वीराने में नित गीत नया रचता है, मेरे वीराने में नित गीत नया रचता है। एक जो फूल दिया था कभी अकेले में, मेरे वीराने में वो आज भी महकता है। बहुत बहुत
हमारे बीच में एक बहुत शानदार कवि है जिसको मैंने बचा कर रखा है। देसी आदमी है, धोती टाइप का आप देख ही रहे होंगे, चश्मा वश्मा लगा के रेल में आ रहा पट्टा, और एक सुंदर सी लड़की इसको मिल गई तो उसको देखकर बोला, काश तो आसपास वाले यात्री परेशान, बोले इसको तो बुढ़ापे में मस्ती आ रही है। बोली काश, लड़की भी गुस्साई, बोली क्या बकवास कर रहे हो? बोली काश इस लड़की, काश ये लड़की मेरी माँ होती तो मैं भी इसी की तरह सुंदर होता। अद्भुत आदमी है, बहुत अच्छा है। मैं बहुत सारी कविताएं आपको लगातार सुनवाता रहता हूँ, लेकिन मेरी कोशिश ये रहती है कि वो तमाम सारे कवि जो विभिन्न कवि सम्मेलनों में आपसे परिचित नहीं हो पाते हैं, मैं इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से, प्रशस्ति स्टूडियो के मंच के माध्यम से उन कवियों को आप तक पहुंचाना चाहता हूं। इसमें पहली बार जो हमारे बीच में आए हैं इस प्लेटफॉर्म पर, जमुना प्रसाद अबोध, होली के इस रंग में उनकी मस्ती भरी कविताएं सुनते रहिए और प्यार लौटाते रहिए। जोरदार तालियां बजाकर स्वागत करिए जमुना प्रसाद अबोध।
कि प्रेम के गीत गाओ होली माँ, प्रेम के गीत गाओ होली माँ, खुशी मिलके मनाओ होली माँ। अमीर का माथे लगावत हो, गरीबों का बुलाओ होली माँ। भूख वही के मिटाओ होली माँ, गोजिया पापड़ खिलाओ होली माँ, दुश्मनी भूल जाओ होली माँ, प्रेम के गीत गाओ होली। आइए, अभी बहुत बहुत बातें हुई यहीं से। होली एक ऐसा त्योहार है कि जिसमें छोटा बड़ा सब एक समान होता है, सब खुशी मनाते हैं। वहीं से शुरू करता हूँ <clears throat> कि पत्नी हमसे शुरू प्यार के जंग कई दीस होली माँ, पत्नी हमसे शुरू प्यार के जंग कई दीस होली माँ, पूरे के पूरे शरीर माँ रंग कई दीस होली माँ। और सत्तर साल की सत्तर साल अवस्था माँ फिर लौट जवानी है आई, हम मुँह बहे परे रहन वा तंग कई दीस होली। तमाम तमाम बातें, प्यार मोहब्बत की बातें बहुत होती हैं, लेकिन प्यार मोहब्बत, अभी गीत गा रहे सोनी बहुत बढ़िया गाया, हमें पास स्वर नहीं है कि स्वरताल ना बने तो गीत का करे, स्वरताल ना बने तो गीत का करे, और जो आएगा बुढ़ापा तो शिलाजीत का करे। स्वरताल ना बने तो गीत का करे, और जो आएगा बुढ़ापा तो शिलाजीत का करे। जब जब सच्चा सौदा हुई गवा डेरा के बीच में, जब सच्चा सौदा हुई गवा डेरा के बीच में, फिर फंस गए गुरुमीत तो हनी प्रीत का करे। ये मोहब्बत की बात होती है, उम्र की बात है कि जवानी में प्रेम किलकिलात बहुत है, जवानी में प्रेम किलकिलात बहुत है, और बुढ़ापे में प्रेम गुलगुलात बहुत है। और जवानी का प्रेम ज्यादा को नहीं जानत, मुल बुढ़ापे का प्रेम चिल्लात बहुत।
अभी उम्र के बात तो एक रोज श्रीमती हमसे कहे लागी, एक रोज श्रीमती हमसे कहे लागी कि पहले की तरह प्यार नहीं करत हो, अब पहले तो राहत रहो हम पर दीवाने तुम, अब काहे देख देख हमका जरत हो। और रातों दिन कविता में बहरे रहत हो व्यस्त, घर होते खटिया पर फट से गिरत हो, और प्यार वाली घंटी बजावे का भूल गयो, हमका जनात कहो बहरे तपत। तो भैया श्रीमती जी से कहा तुमसे बताई का, प्यार वाली बैटरी में रह गए न दम है, और नंबर तो आए आए केर चले जात हवें, आहुट गोइन वाली सुविधा खत्म है। और धीमी धीमी आवत है आवाज स्पीकर माँ, काने माँ लगाओ तो सुनात बहुत कम है, और तुम्हारा मोबाइल तो आए भाई टच वाला, और हमारी मेमोरी मन कौनो सिस्टम। तो भैया इतना सुनिन तो हुई नकुना फुलायल हिन, और कहे लागी काहे का चिढ़ाए रहो हमका, और जौनी तरह के हो हमका पता है सब, झूठ के रामायण या सुनाए रहो हमका। और बापू आसाराम जी से तिनको नहीं नो कम, कहें झूठ बापू आसाराम जी से तिनको नहीं नो कम, भोली भाली जान के भरमाए रहो हमका। अब कौनो बाबा का हमहू पटाए लियाब, हनी प्रीत बन के दिखाए दिया तुमका। तो भैया इतना सुना तो सोचा काम तो बिगड़ गवा, अब यह जूते हटाए दे हमका, और को न हमार सुनी यही केर सुनी जाई, और आगे पाछे वालन ते पिटाए दे हमका। तो चट्टे मनावे लागेन और झूठ के रुआवे लागेन, कहा कि कसम से बताए दे तुमका, और जिंदगी में तुमरे सिवा कोहू का निहारा नहीं, कहो सीना चीर के दिखाए दे। लेकिन मित्रों पति पत्नी का जो प्रेम होता है, लड़ाई शुरू होती है प्रेम से, प्रेम में खत्म कैसे होती है? मेरी पत्नी ने जवाब दिया, संस्कारों की बात हो सकती है कि हमका जो रुआवत देखिन उन्हों तब रुआवे लागी, और कहिन काहे रुआवत हो चुपाए जाओ बुढ़ऊ, और छोट केर बात तुमका अतना अखर गए, छोट केर बात तुमका अतना अखर गए, जौन कुछ कहा सब भुलाए जाओ बुढ़ऊ। और पूरी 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 जिंदगी तो हंसी खुशी से बिताए दिहो, जौन बची यूहू का बिताए जाओ बुढ़ऊ। और सात सात जन्म तक हम तुमरे मन मा समाई रही, और तुमो हमरे मन मा समाए जाओ बुढ़ऊ।
आइए एक कविता है, हमारा देश भारत महान है, महान रहेगा। इसमें कुछ कारण है। ये भारत महान है, इसमें नारी प्रधान है, इसलिए भारत माता कहा गया। जब माता के गुण ज़्यादा पाए गए और पिता गुण ज़्यादा होते तो भारत पितो कहा जाता है, लेकिन माता गुण ज़्यादा पाए गए इसलिए भारत माता कहा गया। ये भारत महान है और हिमा नारी प्रधान है और नारी ही जीवन दाता है, यो यही से भारत माता है। भारत के नारी सावित्री फसगा अपने लौटा लिहिस और दुशासन हारी मान गवा द्रौपदी जबे ललकार दिहिस। गंगा जी करती है निवास देखो शंकर के जूड़े माँ, और वृंदा बन गई जब तुलसी विष्णु जी चढ़ाइन मूड़े में। गौरी के पीछे शंकर है। देवताओं ने अपना नाम बाद में रखा, पहले गौरी तो शंकर, सीता तो राम, राधे तो श्याम, लक्ष्मी तो नारायण। तो गौरी के पीछे शंकर हैं, सीता के पाछे राम हवें, लक्ष्मी के पीछे नारायण, राधा के पीछे श्याम हवें। नारी नारी सृष्टि के हवे खान और नारी से धरती आसमान, नारी ही भाग विधाता है, यो यही से भारत माता है। नारी नारी से सब कुछ है संभव, नारी का चित्र पवित्र हवे और नारी के मुँह में विष अमृत, नारी के कला विचित्र हवे। जब जब देवासुर संग्राम भवा तो नारिन जान बचाई महाराजा दशरथ के। जब देवासुर संग्राम भवा तो नारिन जान बचाई सी है, फिर वह नारी ले ली प्राण जब राम के बने पठाई से। तो जब राम के बने पठाई से, कलयुग के कलयुग के अमर कहानी है, इतिहास करे निगरानी है, अंग्रेजन के छक्के छुड़ा दीनी झांसी के रानी। और भैया एक कविता में ये हमारे जो कवि हैं इनके विषय में चार पंक्तियां हैं कि ज्ञानों की दाता सरस्वती मैया जी का वरदान दिहिन, होई गवा वह जगमा महान, विद्या माँ जिसे प्रदान किहिन, जब विद्योत्मा से मिले जाए कभी श्रेष्ठ है कालिदास भय, हुलसी के रहे पहले तुलसी, रत्ना से तुलसी दास। नरकंकाल जी से शुरू कह रहे हैं कि जब पत्नी जब पत्नी कस के काणत है तो कविमा गिनती हुआत हवे। जब पत्नी कस के काणत है तो कविमा गिनती हुआत हवे, और जब पत्नी पीछा छाड़त है तो प्रधानमंत्री हुआत हवे। का पत्नी नहीं मिलत वो प्रेम के रोगी हुआत हवे, जब कहो सहारा नहीं मिलत आखिर में योगी। तो नारी नारी बदले विध के विधान, और नारी से बच के रहो जवान, नारी बर्रिया छाता है, यही से यह भारत माता है।